गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम Marigold में पेज नंबर 95 में मैरी आपको Curlylocks की मैंने एक स्टोरी भेजी थी, आपने देखी ना? उस स्टोरी में क्या था वहाँ पे? तो वहाँ पे ऐसा था कि Curlylocks नाम की एक लड़की थी, वो वहाँ पे एक कॉटेज में जाती है, वहाँ पे उसे पोरिएज पोरिएज मिलता है। पोरिएज मतलब वो जो एक आप लोगों को सीरा होता है ना, उसके जैसा होता है। तो वहाँ पे वो उसको मिलता है पोरिएज और वहाँ पे थ्री बाउल्स होते हैं, फिर थ्री बेड होते हैं और वो एक बियर फैमिली का वो कॉटेज होता है। तो उसके रिलेटेड आज हम क्वेश्चन आंसर यहाँ पे करेंगे। यहाँ पे देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, Curlylocks वेंट टू, कहाँ गई वो? तो अपने हाउस के नज़दीक एक फॉरेस्ट था ना, वहाँ पे वो गई फॉरेस्ट। तो यहाँ पे आएगा ए। फिर there was blank in the cottage, blank वो जब वहाँ पे फॉरेस्ट एक जंगल में जाती है और वहाँ पे वो कॉटेज में जाती है तो वहाँ कॉटेज में कौन होता है? तो वहाँ होता है नो बडी, कोई नहीं होता है वहाँ पे जब वो फर्स्ट टाइम जाती है। The blank lived in the cottage, cottage में कौन रहता था? कॉटेज में बियर फैमिली, बियर मतलब भालू, पता है ना आपको, वो वहाँ पे रहते थे। फिर हम नेक्स्ट पेज पे जा रहे हैं। Curlylocks saw blank bowl of porridge on the table. Table के ऊपर उसने पोरियज के कितने बाउल देखे? तो वहाँ पे देखे उसने three bowls. The big bowl was for, वहाँ पे थ्री बाउल थे तो उसमें से बड़ा बाउल था वो किसका था? वो पापा बियर का था। फिर the porridge in the big bowl was, मतलब जो पोरियज था वो जो खाना था वो बिग बाउल में कैसा था? तो वो था हॉट, बहुत सा गर्म था। फिर है the porridge in the middle size bowl was, जो मिडल साइज का बाउल था उसमें जो पोरियज था वो किसका था? तो वो मम्मा बियर का था और वो कैसा था? कोल्ड था, वो एकदम ठंडा था। फिर है एट नंबर का, the porridge in the blank bowl was just right, मतलब एक जो कौन सा एक बाउल था कि जिसमें पोरियज था वो एकदम ना एक बहुत गर्म था और ना ही बहुत ठंडा था, हम खा सके ऐसा था, जस्ट राइट एकदम बराबर था। तो वो क्या था? वो टीनी बाउल था। क्या था वो? टीनी बाउल। फिर है nine number, the middle size bed was for, जो मिडल साइज का जो बेड था वो किसका था? तो वो था मम्मा बियर का। किसका था वो? मम्मा बियर का। फिर बिग बेड वॉज वेरी, वो था हार्ड, मतलब जो बिग बेड बेड था, जो थ्री बेड थे वहाँ पे, उसमें जो बिग बेड था वो कैसा था? एकदम हार्ड था, एकदम सख्त था। फिर the middle size bed was too soft, और जो मिडल साइज का था, जो बीच के साइज का था, वो एकदम कैसा था? एकदम सॉफ्ट था।
फिर हम इसके नीचे जो है फिलिंग the blanks करेंगे। Curlylocks, Curlylocks had blank hair, तो वहाँ पे आएगा कर्ली हेयर। ये रहा फर्स्ट नंबर का, ये यहाँ पे आएगा, इसमें हम करेंगे फर्स्ट नंबर। फिर the porridge in the big bowl was, वहाँ पे क्या आएगा? Porridge in the big bowl was very hot. ये रहा सेकंड नंबर का, ये रहा हॉट, यहाँ पे मैंने लिखा भी हुआ है। फिर है the porridge in the middle size bowl was too, तो जो पोरिज था वो बिग बाउल में हॉट था, जब मिडल साइज का था उसमें कैसा था? कोल्ड। तो यहाँ पे ये रहा, ये थर्ड नंबर का यहाँ पे आएगा ये थ्री कोल्ड। फिर the porridge in the tiny bowl वो बाउल वॉज जस्ट, तो वो आएगा जस्ट राइट, फोर नंबर में ये आएगा राइट। फिर है five number, the big bed was very hard, ये रहा फाइव नंबर हार्ड। फिर आएगा, हम कर रहे हैं six number, the middle size bed was very too soft, यहाँ पे आएगा ये सॉफ्ट। फिर seven number, the Curlylocks slept in the blank little bed, वो मतलब एक जो था वो हार्ड था, एक सॉफ्ट था, और वो Curlylocks कहाँ पे सो गई? तो टीनी लिटिल बेड था वहाँ पे सो गई। फिर the blank bed was very hard, कौन सा हार्ड था? तो बिग बेड था, वो बहुत हार्ड था। Curlylocks was blank so she ate the porridge, वो Curlylocks को क्या था कि उसने पोरिज खा गई, तो वो थी हंग्री, वो बहुत ही भूखी थी, इसलिए वो पोरिज खा गई। फिर हम जा रहे हैं, देखिए इसके नीचे के जो क्वेश्चन आंसर है वो हम नहीं कर रहे हैं, वो हमने स्किप किया है। फिर हम वहाँ पे जा रहे हैं राइमिंग वर्ड्स में, यहाँ पे उसके नेक्स्ट पेज पे जो है वो, यहाँ पे हमें राइमिंग वर्ड्स में क्या करना है, तो यहाँ पे देखिए हमें सेम टू सेम वर्ड्स लिखने हैं। केयर, तो यहाँ पे हेयर और dare, H A R E hare, फिर D A R E dare. फिर क्या करेंगे हम, राइट, तो यहाँ पे है ब्राइट और light, bold told hold, walk talk chalk, label table cable. फिर है नीचे circle the odd one out, हमें क्या करना है, जो ऑड वन है उसको सर्कल करना है। टाइम रॉप शॉप, तो ये होगा टाइम। टेबल फेबल सेल, तो ये होगा सेल। वेयर हेयर केयर, यहाँ पे देखिए वेयर हेयर वेयर, here और केयर, ये तीनों वहाँ पे लास्ट में तो ई आ रहा है, लेकिन यहाँ पे देखिए ई आर ई और ये ई आर ई है, लेकिन ये थोड़ा अलग है, तो यहाँ पे सर्कल आएगा केयर में। फिर है फ्रॉक, ब्लॉक और टैग। फिर गेट, ब्राइट, राइट, तो यहाँ पे आएगा ब्राइट, ये टी ई और ये भी टी ई सेम है। फिर हम जा रहे हैं नेक्स्ट पेज पे, इसमें भी नीचे का हमने थोड़ा स्किप किया है। यहाँ पे देखिए सर्कल the describing words, यहाँ पे हमें क्या करना है, मतलब डिस्क्राइबिंग वर्ड्स मतलब इसका मीनिंग ऐसे होता है कि यहाँ पे जो विशेष में यहाँ पे यूज़ होते हैं ऐसे वर्ड्स, मतलब कुछ भी हमें दिखाना है, ये है मतलब गाय है, लेकिन गाय कैसी है, तो लाल गाय है कि ब्लैक कलर की गाय है, ऐसे मतलब मीनिंग दिखाना, या फिर वो ऐसे मोटी गाय है या फिर वो एकदम छोटी गाय है, तो जो इसके हमें एक्स्ट्रा वर्ड यूज़ करने होते हैं उसे हमें डिस्क्राइबिंग वर्ड्स कहते हैं। यहाँ पे हमें देखिए एक दिया गया है, जैसे रेड है, बिग है, मतलब उसमें कलर्स हैं, फिर उसके साइज़ होती है वो अलग अलग की। फिर यहाँ पे उसके जैसे हम करेंगे there are black clouds in the sky, तो यहाँ पे आएगा black. Jay has a small bag, तो ये डिस्क्राइबिंग वर्ड है स्मॉल। फिर he is a funny boy, तो ये हुआ funny. Neha has a curly hair, तो ये हुआ कर्ली। वी आर हंग्री, तो ये हुआ hungry. The elephant has a short tail, तो ये हुआ short. The giraffe has a long neck, तो ये हुआ long. The fat cat sat on the new mat, तो ये हुआ फैट और ये हुआ न्यू, मतलब कैट तो है लेकिन कैसी है, फैट है, मोटी है, और मैट है बैठने की मैट, लेकिन वो कैसी है, न्यू है। फिर how strong the wind today, आज कैसा जोरदार पवन है, तो ये हुआ स्ट्रॉन्ग। फिर Tina is a quiet girl, एकदम शांत, तो ये हुआ क्वाइट। फिर हम जा रहे हैं नेक्स्ट पेज पे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अभी आपको ऊपर यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए गए हैं। वो वर्ड्स में कैसा है कि वो बोलने में सेम होते हैं लेकिन उसके मीनिंग अलग होते हैं। जैसे ये फर्स्ट में है, जैसे ये फर्स्ट में है सी सी, तो एक सी है वो देखना और एक सी है दरिया। आई आई, एक आई मतलब मैं और दूसरा आई है मतलब आँख। डियर डियर, डियर मतलब जो हमें प्रिय होता है वो, और दूसरा डियर मतलब हिरन। फिर वीक वीक, एक जो वीक होता है वो जो वीक होता है संडे मंडे जो हम वीक बोलते हैं वो, और हफ्ता, और एक वीक है मतलब वो वो जो अपने शरीर से जो कमज़ोर होता है वो वीक मतलब कमज़ोर। फिर हियर हियर, एक हियर का मतलब होता है सुनना और एक हियर का मतलब होता है कि यहाँ पे। फिर है एट एट, यहाँ पे एक एट मतलब खाना और दूसरा एट है मतलब एट आठ। फिर टेल टेल, एक टेल का मीनिंग होता है पूंछ, जो पूंछ होती है वो, और एक टेल का मतलब होता है कहना। फिर ये है राइट राइट, राइट का मीनिंग होता है लिखना और दूसरे का होता है कि जो चीज़ जो चीज़ राइट होता है वो रॉन्ग नहीं होता है और राइट होता है वो सही होता है वो। फिर है सन सन, और एक सन का मीनिंग है सूरज और दूसरे का है लड़का, बेटा। तो ये हम ऐसे सेम मीनिंग वाले यहाँ पे दिए गए हैं, इसको हम ढूंढ ढूंढ के सही मीनिंग वाला जो आ रहा है वो यहाँ पे हम लिखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं filling the blanks. The blank is shining brightly, मतलब बहुत जोर से साइन कर रहा है, तो वहाँ पे आएगा एस यू एन सन। फिर ब्लैंक हैव अ बुक, तो यहाँ पे आएगा I, I have a book, मतलब मेरे पास बुक है। ही ब्लैंक एन एप्पल, तो यहाँ पे आएगा एट, एट का मतलब है खाना, तो मतलब उसने एप्पल खाया। फिर कैन यू ब्लैंक थंडर, तो मतलब थंडर मतलब आपको पता है ना वो बिजली होती है वो, तो यहाँ पे वो बिजली और बिजली के साथ फिर आवाज़ आती है ऐसे, तो वहाँ पे वो बोल रहे हैं कि ऐसी आवाज़ सुनी, तो सुनना मतलब हियर, तो ये आएगा। शिप सेल्स ऑन द, तो शिप्स होती हैं वो कहाँ पे चलती हैं, तो वो तो सी में ही चलती हैं। फिर the monkey has a long, तो यहाँ पे ये है टेल मतलब पूंछ। फिर there are seven days in a, तो सेवन डेज किसमें होते हैं, तो वो वीक में होते हैं। फिर can you blank that bird, आपने ये बर्ड को देखा, सी मतलब देखना, ये सी तो दरिया, मतलब आपने वो बर्ड को देखा, कोई अच्छा सा बर्ड हो तो हम किसी को दिखाएं तो हम बोलते हैं कि आपने उस बर्ड को देखा, तो देखने का मतलब सी। फिर माय आंसर इज राइट, तो माय आंसर इज राइट मतलब मेरा आंसर सही है, तो ये यहाँ पे आएगा राइट। फिर there are blank pencil in the box, यहाँ पे है एट और एट, तो पेंसिल के बॉक्स में कितनी पेंसिल हैं, तो यहाँ पे है एट। तो यहाँ पे हमने ये सारा किया। फिर हम ये देखिए नीचे आपको क्या करना है यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको ये एग्री क्वाइट प्लेट है जो गुड हैंड राइटिंग में और कर्सी राइटिंग में यहाँ पे नीचे लिखना है। फिर नेक्स्ट पेज पे भी यहाँ पे ये आपको वही वही लिखना है जो यहाँ पे प्लेट और वो सब था वही लिखना है आपको। फिर से यहाँ पे ये ब्रेक और जिग जैग ये लिखा हुआ है, वो कर्सी राइटिंग में अच्छे से लिखेंगे। फिर यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे भी ये जो जिग जैग वाला बाकी है यहाँ पे आप लिखेंगे। फिर लिटिल फ्लावर और गार्डन, तो ये भी गुड हैंड राइटिंग में लिखेंगे।
फिर हम यहाँ पे देखिए कुछ पिक्चर्स दिए गए हैं, एक बार इसको देख लेते हैं। Cub, tub, bug, jug, mug, rug, gum, bun, gun, sun, cup, hut, nut, pup और लास्ट वाला है बर्ड। ये सारे देखिए इसमें वैसे तो आपको पता है कब मतलब जो लायन का बच्चा होता है उसे हम क्या कहते हैं, तो यहाँ पे कब कहते हैं। फिर टब आपको पता है तो छोटा सा ये बग मतलब छोटा सा इंसेक्ट होता है वो। फिर जग मग, फिर रग, ये मतलब ऐसे कपड़ा होता है और वो बहुत थोड़ा सा जाड़ा होता है। फिर गम है, फिर बन, ये वो आपको ब्रेड पता है ना, ऐसे वो बन होते हैं। फिर ये घन है, ये सन है, ये कप, हट, नट और ये जो डॉगी का बच्चा होता है उसे पप कहते हैं। और ये ये है जो फ्लावर से पहले जो खुलती नहीं है वो कली कहते हैं, हमें उसे बड कहते हैं। तो यहाँ पे हम इसको थ्री राइमिंग्स वर्ड लिखने हैं, तो मैंने यहाँ पे आपको अच्छे से लिख के दिए हैं। तो ये पब तो कब, टब, रब, बग, जग, मग, रग, हम, गम, कम, यम, बन, घन, सन, रन। यहाँ पे है गट, हट, नट और कट। इसके अलावा आपको आते हो और दूसरे आपको लिखने हो तो वो भी लिख सकते हैं। और यहाँ पे ही हमारा ये चैप्टर यहाँ पे फिनिश हो रहा है। सब आप इतने से अच्छे से लिखेंगे, जो हमने स्किप किए हैं वो हमें आप भी नहीं करने हैं। Thank you.